दोस्तों, महाभारत की ठीक तरह से शुरुआत राजा शांतनु की कहानी से होती है। राजा शांतनु के पुत्र भीष्म पितामह थे। आइए दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बतलाते हैं कि किस तरह राजा शांतनु के कारण कौरव और पांडवों के कुल का प्रारंभ हुआ और किन तीन शर्तों ने इसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सबसे पहले बात करते हैं पहली शर्त की। दोस्तों, इक्ष्वाकु वंश में महाभिष नामक राजा थे। उन्होंने अश्वमेघ और राजसूय यज्ञ करके स्वर्ग प्राप्त किया। एक दिन सभी देवता आदि ब्रह्मा जी की सेवा में उपस्थित हुए। वायु के वेग से श्री गंगा जी के वस्त्र उनके शरीर से खिसक गए। तब सभी ने आंखें नीची कर ली, किंतु राजा महाभिष उन्हें देखते रहे। तब ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि तुम मृत्यु लोक को जाओ, जिस गंगा को तुम देखते रहे हो वह तुम्हारा अप्रिय करेगी। इस प्रकार महाभिष का जन्म राजा प्रदीप के रूप में हुआ। प्रतापी राजा प्रदीप गंगा के किनारे तपस्या कर रहे थे। उनके तप, रूप और सौंदर्य पर मोहित होकर देवी गंगा उनकी दाहिनी जंघा पर आकर बैठ गई और कहने लगी, हे राजन, मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ। मैं जह्नु ऋषि की पुत्री गंगा हूँ। इस पर राजा प्रदीप ने कहा, गंगे, तुम मेरी दाहिनी जंघा पर आकर बैठी हो, जबकि पत्नी को तो वामांगी होना चाहिए। दाहिनी जंघा तो पुत्र का प्रतीक है, अतः मैं तुम्हें अपने पुत्र वधु के रूप में स्वीकार कर सकता हूँ। यह सुन गंगा वहाँ से चली गई। दोस्तों, जब महाराज प्रदीप को पुत्र की प्राप्ति हुई तो उन्होंने उसका नाम शांतनु रखा। प्रतापी राजा प्रदीप के कारण उनके पुत्र शांतनु हस्तिनापुर के राजा हुए और इसी शांतनु से गंगा का विवाह हुआ। विवाह के वक्त देवी गंगा ने यह शर्त रखी कि आपसे जो भी मुझे पुत्र उत्पन्न होगा उसका मैं क्या करूंगी, इसके बारे में आप जिस दिन भी सवाल पूछेंगे मैं पुनः स्वर्ग लौट जाऊंगी। गंगा से उन्हें आठ पुत्र मिले, जिसमें से सात को गंगा नदी में बहा दिया गया। तब तक राजा शांतनु ने यह नहीं पूछा आखिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो। परंतु जब शांतनु और गंगा के आठवें पुत्र का जन्म हुआ फ्रेंड्स, तो राजा शांतनु से रहा नहीं गया और उन्होंने गंगा से इसका कारण पूछ लिया। तब देवी गंगा शांतनु से कहती हैं कि यह सात पुत्र सात वसु थे जो श्राप के चलते मनुष्य योनि में आए थे, तो मैंने इन्हें तुरंत ही मुक्त कर दिया और यह आठवां वसु अब आपके हवाले। शांतनु ने गंगा के आठवें पुत्र का नाम देवव्रत रखा। यह देवव्रत ही आगे चलकर भीष्म कहलाए। आठवें पुत्र को जन्म देकर देवी गंगा स्वर्ग लोक चली गई तो राजा शांतनु अकेले हो गए। अब बात करते हैं दूसरी शर्त की। दोस्तों, एक दिन शांतनु यमुना के तट पर घूम रहे थे कि उन्हें नदी में नाव चलाते हुए एक सुंदर कन्या नजर आई। शांतनु उस कन्या पर मुग्ध हो गए। उन्होंने कन्या से उसका नाम पूछा तो उसने कहा, महाराज, मेरा नाम सत्यवती है और मैं निषाद कन्या हूँ। शांतनु सत्यवती के प्रेम में रहने लगे। सत्यवती भी राजा से प्रेम करने लगी। एक दिन शांतनु ने सत्यवती के पिता के समक्ष सत्यवती से विवाह का प्रस्ताव रखा।
लेकिन Satyavati के पिता ने यह शर्त रखी कि मेरी पुत्री से उत्पन्न पुत्र ही हस्तिनापुर का युवराज होकर राजा होगा, तभी मैं अपनी कन्या का हाथ आपके हाथ में दूंगा। राजा इस प्रस्ताव को सुनकर अपने महल लौट आए और Satyavati की याद में व्याकुल रहने लगे। जब यह बात गंगा पुत्र भीष्म को पता चली तो उन्होंने अपने पिता की खुशी के खातिर आजीवन ब्रह्मचारी रहने की शपथ ले ली और Satyavati का विवाह अपने पिता से करवा दिया। शांतनु और Satyavati के दो पुत्र हुए, Chitrangada और विचित्रवीर्य। Chitrangada की गंधर्व युद्ध में मृत्यु हो गई और विचित्रवीर्य का विवाह अंबालिका और अंबिका से हुआ। विचित्रवीर्य को दोनों से कोई संतान नहीं हुई और वह भी चल बसे। तब ऋषि Ved Vyasa के कारण अंबिका और अंबालिका के गर्भ से यथाक्रम धृतराष्ट्र और पांडु नाम के पुत्रों का जन्म हुआ। अब बात करते हैं तीसरी शर्त के बारे में। दोस्तों, Satyavati धीवर नामक एक मछुआरे की पुत्री थी और वह लोगों को अपनी नाव से यमुना पार करवाती थी। एक दिन वह ऋषि Parashara को अपनी नाव में लेकर जा रही थी। ऋषि Parashara Satyavati के रूप पर आकर्षित हो गए और उन्होंने उससे प्यार करने की इच्छा जताई। Satyavati ने ऋषि के सामने तीन शर्तें रखी। Satyavati की पहली शर्त थी कि उन्हें ऐसा करते हुए कोई नहीं देखे। तब ऋषि Parashara ने एक कृत्रिम आवरण बना दिया। Satyavati की दूसरी शर्त थी उसकी कौमार्यता प्रभावित नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए ऋषि Parashara ने उसे आश्वासन दिया कि बच्चे के जन्म के बाद उसकी कौमार्यता पहली जैसी हो जाएगी। और Satyavati की तीसरी शर्त थी कि वह चाहती है कि उसकी मछली जैसी बदबू एक सुंदर खुशबू में बदल जाए। तब ऋषि Parashara ने उसके चारों ओर एक सुगंध का वातावरण पैदा कर दिया। Satyavati और Parashara ऋषि के प्रेम के कारण महान महर्षि Ved Vyasa का जन्म हुआ। कहते हैं कि Ved Vyasa ऋषि के कारण ही धृतराष्ट्र और पांडु का जन्म हुआ था। तो दोस्तों, यह थी जानकारी राजा शांतनु, Satyavati और ऋषि Parashara के बारे में और उन तीन शर्तों के बारे में जिन्होंने महाभारत का स्वरूप बदल दिया था। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम आपके लिए ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो लेकर आते रहेंगे। तो फिर जुड़े रहिए आप हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।